अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली. उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। ईद आपकी बहुत अच्छी गुजरी होगी। आज हम बनाने जा रहे हैं Chicken Fajita Pizza और इसके लिए जो जो अज्जा इस्तेमाल होंगे वो मैं आपको बताती चलूँ। सबसे पहले मैदा, चीनी, कुकिंग ऑयल, पानी। इसके अलावा हमें चाहिए नमक और यीस्ट मतलब ख़मीर। चलिए चलते हैं तैयारी की तरफ। सबसे पहले हमने ले लेना है पानी। हाफ ग्लास पानी है, इसमें मैंने डाल दिया है ख़मीर और इसको मैं अच्छे तरीके से कर लूँगी मिक्स। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद आपने इसको 10 मिनट के लिए साइड पे रख देना है। जी तो तीन कप हमने मैदा ले लिया है, इसमें वन टीस्पून सॉल्ट और वन टेबल स्पून शुगर डाल देंगे और अब हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। तमाम अज्जा आपस में अच्छे तरीके से कर लेंगे हम मिक्स। मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे थ्री टेबल स्पून ऑयल। ऑयल डालने के बाद भी हम इसको अच्छे तरीके से कर लेंगे मिक्स। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे इसको और अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना ख़मीर वाला मिक्सचर जो हमने पानी में डाल के 10 मिनट के लिए साइड पे रखा था। अब वो हम इसमें ऐड कर देंगे। इसमें ऐड करने के बाद हम आटे को अच्छे तरीके से गूंद लेंगे और अपना डो तैयार कर लेंगे। डो हमारा हो गया है रेडी। इसको हम ऊपर ऑयल लगा के अच्छे तरीके से इसको हम कर देंगे कवर और इसको हम रख देंगे साइड पे। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको काइंडली सब्सक्राइब करें और साइड पे ये बेल आइकॉन नज़र आ रहा है, इसको भी प्रेस करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। जो टॉपिंग के लिए चिकन यूज़ होगा इसको हमने करना है मैरिनेट। चिकन में वन टेबल स्पून हम डाल रहे हैं चिली फ्लेक्स। इसके अलावा हम इसमें ऐड करेंगे salt one teaspoon, black pepper one teaspoon, red chilli ये भी हम वन टीस्पून ही लेंगे। इसके अलावा मैं इसमें ऐड करने लगी हूँ वन टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट।
और इसके अलावा अब इसमें ऐड करेंगे cooking oil. Cooking oil add करने के बाद हम इसको अच्छे तरीके से कर लेंगे मिक्स, ताकि जो तमाम मसाले हैं वो चिकन में अच्छी तरह मिक्स हो जाएं। चिकन को आधा घंटा हम मैरिनेट करने के लिए छोड़ देंगे। जी तो चिकन हमारा मैरिनेट हो गया है। फ्लेम ऑन कर लें और इसमें डाल लें अपने चिकन को। इसमें हमने कुकिंग ऑयल अब नहीं डाला क्योंकि मैरिनेट करते टाइम हमने इसमें कुकिंग ऑयल डाल दिया था। इसको अच्छे तरीके से हिला लें और इसको तब तक पकाएंगे जब तक हमारा चिकन रेडी ना हो जाए। पाँच से सात मिनट हो गए हैं और चिकन हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। अब हम इसकी फ्लेम को कर देंगे ऑफ और इसको हम निकाल लेंगे एक बॉल में। डो हमारा हो गया है रेडी। इससे हमने कर लिए हैं दो पेड़े। डो हमारा हो गया है तैयार। अब हम इसको पैन में रखेंगे। उससे पहले हम पैन को कर लेंगे अच्छे तरीके से ग्रीस। अब हम इसमें रख देंगे अपनी पिज़्ज़ा क्रस्ट और इस तरीके से इसमें कर देंगे छोटे छोटे सुराख। पिज़्ज़ा टॉपिंग के लिए जो चीज़ें इस्तेमाल होंगी वो आपके सामने है। शिमला मिर्च लंबी लंबी आपने काट लेनी है। उसके अलावा टमाटर और प्याज, और ये जो दरमियान में है ये है हमारी पिज़्ज़ा सॉस। ये मैंने खुद घर में तैयार किया है, अगर आप चाहें तो बाज़ार से भी ले सकते हैं। और ये रहा वो चिकन जो हमने तैयार किया है, ये मोज़रेला एंड चेडर चीज़। ये रही मोज़रेला चीज़ और दूसरी ये है चेडर चीज़। जी तो पिज़्ज़ा हम अब टॉपिंग के लिए तैयार हो गया। सबसे पहले हमने लगा दी है इसमें पिज़्ज़ा सॉस, चीज़ एंड अब हम लगा रहे हैं चिकन। इसके बाद हम इसके ऊपर लगा देंगे वेजिटेबल्स। जी तो पिज़्ज़ा हमारा तकरीबन हो गया है तैयार। हमने सारी इस पे वेजीज एंड चिकन वगैरह और चीज़ डाल दी है। एक पिज़्ज़ा मैं आपको बगैर ओवन के बेक करना बताऊंगी कि वो कैसे तैयार होगा। उसके लिए आप मेरे साथ बने रहिए।
जी, सबसे पहले आपने पतीले में आपने डाल लेना है नमक। पतीला जो है वो पाँच से दस मिनट हो गए हैं, मीडियम फ्लेम पे मैंने रखा हुआ था। प्री हीटेड ओवन में ही हम पिज़्ज़ा बनाते हैं तो ये ऑलरेडी हीट अप हो चुका है। इसमें हमने डाल दिया अपना पिज़्ज़ा। अब हमने इसको 30 से 35 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने देना है। दूसरी तरफ हमने डाल दिया अपना पिज़्ज़ा ओवन में और ये 120 टेम्परेचर पर 30 से 35 मिनट के लिए आपने इसको पकने देना है। जी तो 30 से 35 मिनट हो गए हैं। अब आपने अपना पिज़्ज़ा जो है वो निकाल लेना है। पिज़्ज़ा आपका हो गया है माशाल्लाह से तैयार। ओवन से भी हम अपना पिज़्ज़ा निकाल लेंगे। जी तो ये भी हो गया है रेडी। खुशबू दोनों की ही इतनी मज़े की है कि मत पूछिए, पिज़्ज़ा वैसे ही सबको पसंद होता है और जब आप घर में बनाएंगे तो बस फिर भई आपकी तो वाह वाह होनी ही है। रेसिपी पसंद आए लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए और दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।